नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जो मिश्र भिन्न होते हैं, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं 119 सही तीन बटा आठ, इसे हम किस प्रकार से बहुत ही सरलता के साथ दशमलव में बदल पाएंगे यहाँ पर बताया जाएगा। जो तरीका यहाँ पर बताया जाएगा उस तरीका का यदि आप पालन करते हैं तो निश्चित तौर पर इसको बहुत ही आसानी से बना लेंगे। जहाँ पर ये बड़ा भिन्न है छः सौ संतानवे सही सोलह बटे पच्चीस, इसको आप आसानी से दशमलव में बदल लेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Ujjwal Lakshya, जिसमें गणित को बहुत ही बेसिक रूप से आपके बीच रखा जाता है। तो इन संख्याओं को, इन भिन्न संख्याओं को दशमलव में बदलने से पहले हमको समझना होता है कि वास्तव में किसी भी भिन्न को दशमलव में कैसे बदला जाता है। तो हमने उदाहरण के लिए एक छोटा सा भिन्न रखा है, वो है दो बटा पाँच। तो दो बटे पाँच को सबसे पहले हम क्या करते हैं, दशमलव में बदलते हैं। इसकी प्रक्रिया आप लोग जानते ही होंगे, फिर भी एक बार और बता रहे हैं। आपको क्या करना होगा, दो को भाग करना होगा पाँच से, दो को भाग करना होगा पाँच से। यहाँ पर दो छोटा है, पाँच बड़ा है। आप क्या करेंगे, पाँच का पहाड़ा शून्य बार पढ़ेंगे, दो नीचे उतारेंगे। यहाँ पर अब इसको भाग ही करना है, दशमलव में लाना है, इसको शून्य करना ही होगा। तो यहाँ पे क्या करना होगा, पहले दशमलव लगाएंगे, फिर ये शून्य हो जाएगा, शून्य लगाएंगे तो पाँच का पहाड़ा चार बार पढ़ेंगे, पाँच चौक बीस, इस प्रकार से यहाँ पर आ गया, ये कट हो गया। अब यहाँ पर दशमलव चार, तो दो बटा पाँच का जो दशमलव मान है वो हुआ शून्य दशमलव चार। इसको आप समझते ही होंगे, इसको आप समझते ही होंगे, इसको जानते होंगे। अब हम बात करते हैं एक सौ उन्नीस से ही तीन बटा आठ को कैसे बदले। सामान्य तौर पर जब हम किसी भी मिश्र भिन्न को, जैसे दो से ही एक बटा पाँच है, इसको हमको दशमलव में बदलना है, तो हम सामान्य तौर पे क्या करते हैं, पाँच का गुणा दो से करेंगे, पाँच दूनी दस, दस और एक ग्यारह, ग्यारह बटा पाँच होगा। उसके बाद ग्यारह को हम पाँच से भाग करेंगे। लेकिन यहाँ पर यदि हम इसको एक सौ उन्नीस को गुणा करें आठ से तो बहुत बड़ा संख्या आएगा, उसके बाद उसमें तीन जोड़ेंगे और बड़ा हो जाएगा, उसके बाद उसको आठ से भाग करेंगे तो बहुत लंबा समय लगेगा, बहुत ही लंबा समय लगेगा और बहुत परेशानी होगी। यदि हम इसके कॉन्सेप्ट को समझ जाएंगे तो वो परेशानी खत्म हो गई मान के चलिए। तो सबसे पहले इसके कॉन्सेप्ट को समझाएंगे, उसके पहले इसको दशमलव में बदल के आपको दिखाते हैं। जब भी कोई भी प्रकार का मिश्र भिन्न दिया हो, जैसे यहाँ पर एक सौ उन्नीस सही तीन बटा आठ दिया है, तो दशमलव में बदलने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, जो एक सौ उन्नीस है मिश्र भिन्न के पहले जो है उसको आप ज्यों का त्यों लिख दो, एक सौ उन्नीस दशमलव। अब केवल आपको तीन बटे आठ को तीन बटे आठ को दशमलव में बदलना है, तो तीन को भाग कर दो आठ से, तीन को भाग कर दो आठ से, तो देखिए आठ शून्य हम शून्य, उसके बाद यहाँ पर तीन बचा, ठीक है, दशमलव लगाएंगे, ये शून्य हो जाएगा, आठ तिया चौबीस, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर छः बचा, शून्य लगाएंगे, आठ सत्ते छप्पन, ठीक है, उसके बाद ये चार बचा, शून्य लगाएंगे, चालीस हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ चालीस को, ठीक है, अलग से, तो आठ पंचे चालीस, तो यहाँ पर ही हुआ आठ पंचे चालीस। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दशमलव के बाद जो तीन सात पाँच आया है उसी को आपको लिखना है तीन सात पाँच। तो ये जो संख्या था एक सौ उन्नीस सही तीन बटा आठ, उसे हमने बड़ी आसानी के साथ बदल दिया एक सौ उन्नीस दशमलव तीन सात पाँच। अब ये कैसे हुआ, कैसे हुआ आपके मन में आना चाहिए कि क्यों हमने एक सौ उन्नीस को ज्यों का त्यों लिख दिया और क्यों केवल तीन बटे आठ को दशमलव में बदला। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझना होगा। इसको समझने के लिए आपको भिन्न और दशमलव को अच्छे से समझना होगा। भिन्न क्या होता है, दशमलव क्या होता है, इसको समझिए। यदि हम दो बटे पाँच करते हैं, दो बटे पाँच यहाँ पर है, इसका मतलब क्या हुआ, किसी वस्तु को, किसी वस्तु को सबसे पहले पाँच हिस्से में बांटा गया है। ये तीन, एक दो तीन, एक दो तीन चार, ये पाँच, ठीक है, पाँच बराबर हिस्से में बांटा गया है। पाँच बराबर हिस्से में से दो हिस्सा दिखाता है दो बटा पाँच। यदि हम दशमलव के रूप में देखें, इसका मान क्या आया था, शून्य दशमलव चार। तो दशमलव का है, इसका मतलब है दशमलव के बाद जो संख्या होती है वो एक से छोटी होती है। क्या होती है, एक से छोटी होती है। इसका मान ये हुआ कि उस संख्या को सबसे पहले दस हिस्से में बांटा गया, दस हिस्से में बांटा गया, ये दो, चार, छः, आठ और दस। तो दस में से चार हिस्सा, दस में से चार हिस्सा कहलाता है दशमलव चार। दशमलव और भिन्न में अंतर यही है कि भिन्न में हम वस्तु को कितने भी टुकड़ा में कर सकते हैं, पाँच टुकड़ा, छः टुकड़ा, सात टुकड़ा, पंद्रह टुकड़ा। लेकिन दशमलव में हम क्या करते हैं, वस्तु को या तो दस हिस्से में बांटेंगे, या तो सौ हिस्से में बांटेंगे, या तो हज़ार हिस्से में बांटेंगे, या तो दस हज़ार हिस्से में बांटेंगे। लेकिन जितने भी यहाँ पर दशमलव के बाद की संख्या होती है वो जो है हमेशा एक सहीगो से छोटे होता है। जब हम सहीगो को तोड़ते जाते हैं दस टुकड़ा में या सौ टुकड़ा में, तब वो जो है दशमलव बनता है। और दशमलव के पहले यहाँ पर जो संख्या होती है, जैसे यहाँ पर शून्य है तो एक शून्य है मतलब कुछ नहीं है, लेकिन मान लीजिए यहीं पर ऐसा होता है एक दशमलव चार होता, तो एक दशमलव चार होता है, इसका मतलब ये जो है एक सहीगो है, इसको कहीं पर भी तोड़ने की आवश्यकता नहीं है। ये जो एक है ये एक सहीगो ही है, ऐसा इसको कहीं पर काटने की आवश्यकता नहीं है। यदि ग्यारह होता तो ग्यारह ठो सहीगो होता, ग्यारह ठो सहीगो होता। उसी प्रकार यदि भिन्न में तीन सही दो बटा पाँच है, तीन सही दो बटा पाँच है, इसका मतलब ये जो तीन है, तीन सहीगो है, इसको कहीं पर भी तोड़ा नहीं गया है। तो ये आप देख सकते हो सही जो है, सही के पहले जो यहाँ पर है, बटे के पहले जो है वो सहीगो को दिखाता है, दशमलव के पहले जो है वो भी सहीगो को दिखाता है। तो जब हम सहीगो को यहाँ पर अलग से लिखते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं एक सौ उन्नीस जो है ये भी सहीगो है, जो कि यहाँ पर है। दशमलव के पहले सही को ही रखा जाता है, तो हमने बिना इसको कुछ किए यहाँ पर रख दिया, ठीक है। अब ये जो है एक से छोटा है तो हमने केवल इसी को दशमलव में बदला। तो कहने का मतलब है जब भी मिश्र भिन्न को दशमलव में बदलने के लिए आपके पास प्रश्न आए तो आप क्या करेंगे, उसको अलग से गुणा करके फिर से भाग करने की आवश्यकता नहीं है, उसको ज्यों का त्यों लिख दो। अब हम बात करते हैं इस प्रश्न को कैसे हल करें। तो यहाँ पर देखिए छः सौ संतानवे दशम सॉरी सोलह बटा पच्चीस, छः सौ संतानवे सही सोलह बटा पच्चीस। तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसको कुछ भी नहीं करना है, ये हो जाएगा छः सौ संतानवे दशमलव, अब दशमलव हो गया। अब सोलह को भाग करोगे आप पच्चीस से, सोलह को भाग करोगे पच्चीस से तो पच्चीस शून्य शून्य यहाँ पर बच जाएगा सोलह, दशमलव लगाएंगे ये हो गया एक सौ साठ, फिर पच्चीस छक्के एक सौ पचास, ठीक है, यहाँ पर शून्य, यहाँ पर एक, फिर शून्य लगाएंगे पच्चीस चौक सौ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पूरा कट गया और हमको प्राप्त हुआ दशमलव छः चार। तो वही दशमलव छः चार को आपको यहाँ पर लगाना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने देखा कि कैसे हम मिश्र भिन्न को बड़ी आसानी के साथ दशमलव में बदल सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। और बच्चों आपको बता दें कि हम जो है नवोदय परीक्षा के लिए भिन्न का बहुत ही अच्छा pdf तैयार किए हैं, बहुत ही बेहतरीन प्रश्न हैं, हर एक कॉन्सेप्ट को उसमें कवर किया गया है, पचास प्रश्न हैं। उस pdf को आपको डाउनलोड कर लेना चाहिए और अच्छे से अभ्यास करना चाहिए। वो pdf जो है आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगा, लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को टच करोगे आप pdf को डाउनलोड कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।